हाँ जी, इंतजार हुआ खत्म और आज से principle of micro economics BCom semester five का सेशन आपके सामने स्टार्ट हो रहा है। तो सबसे पहला क्वेश्चन स्टूडेंट का यही रहता है कि सर हम अपना सिलेबस को किस ऑर्डर में कवर करेंगे। तो डियर स्टूडेंट, जो मेरा तरीका रहता है और जो रहने वाला है वो यही कि हम बिल्कुल सीक्वेंस का सीक्वेंस को इंपॉर्टेंस देते हुए अपने पूरे सिलेबस को कवर करेंगे। जैसा कि मैंने एक इमेज से आपको समझाने की कोशिश की है कि क्योंकि हम जब सीक्वेंस से चीज़ों को पढ़ेंगे तो जो आने वाले चैप्टर जिसमें डिफिकल्टीज लेवल है वो आपके लिए आपके कंफर्ट जोन में आ जाएगा और आप उसमें बहुत बेटर परफॉर्म कर पाएंगे। तो चीज़ों को हमें सीक्वेंस से पढ़ना है, चीज़ों को हमें यूनिट वाइज पढ़ना है, जिससे कि आप बहुत बेहतर लिख पाएंगे और रट्टा मारने की जो एक प्रथा चली आ रही है उससे आप बाहर निकल पाएंगे। तो आइए, जो आज हम स्टार्ट सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं, अपने सामने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि आज का सेशन हमारा consumer behaviour के बारे में है, कंज्यूमर थ्योरी के बारे में है, और जिसमें चैप्टर नंबर फर्स्ट मैं utility ऑर्डिनल अप्रोच को स्टार्ट करने जा रहा हूं। तो डियर स्टूडेंट, अगर आप इसमें देखें तो सबसे पहले आपके पास में फर्स्ट क्वेश्चन आता है, जैसा यूनिट आपका consumer behaviour, consumer theory. तो पहला क्वेश्चन ये आता है, हु इज कंज्यूमर, कंज्यूमर किसे कहते हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कंज्यूमर किसे कहते हैं, तो सबसे पहले आप यही आंसर करेंगे, whose demands goods and services, जो गुड्स और सर्विसेज की डिमांड करता है या गुड्स एंड सर्विसेज को कंज्यूम करता है वो कंज्यूमर हो गया। अगर आपका ये आंसर है तो ये आंसर गलत है, इसमें कुछ चीजें जो हैं कि रह गई हैं। कैसे गलत है, मैं इमेज से समझाने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए एक बैगर है, ठीक है, आपकी दुकान पर यह आ जाता है, तो क्या आप ऐसा कहेंगे कि आपका कस्टमर आ गया है? आप इस बैगर को कस्टमर तो नहीं कहेंगे, जबकि ये जबकि ये गुड्स की डिमांड कर रहा है, सर्विसेज की डिमांड कर रहा है, ये गुड्स को कंज्यूम करेगा। तो आपने कहा था जो गुड्स को कंज्यूम करे, जो गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करे वो कंज्यूमर हो जाएगा। वो कस... आपका अगर ऐसा कहना है डियर, तो आप बताइए जरा, क्या ये आपके लिए आधा कस्टमर होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? आप इस पे सोचिए, फिर और कमेंट में बताइए जरा। एक आ, बच्चा वो अपने फादर से किसी चीज की डिमांड कर रहा है, तो क्या ये इस समय एक कंज्यूमर के स्टेज में है? क्या फादर अपने सन को बोलेंगे कंज्यूमर नहीं, हमें हम आपको नहीं दे सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये दोनों केसेस में आपने भी फेस किया है, इन दोनों केसेस पे नहीं तो आप इनको कंज्यूमर कहेंगे और नहीं आप इनको कंज्यूमर कहेंगे। तो अभी आप कह रहे थे जो गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करेगा वो कंज्यूमर हो जाएगा। तो मैंने दो केस आपके सामने रखे, बट दोनों ही केसेस में कोई भी जो है दुकानदार जो है कंज्यूमर नहीं कहेगा, नहीं फादर के लिए ये सन कंज्यूमर है और नहीं ये दुकानदार के लिए बेगर कंज्यूमर है। फिर कंज्यूमर होता कौन है, फिर कंज्यूमर किस सिचुएशन में आप, आप बनते हैं? देखिए एक दिन में दो से तीन बार तो आप कंज्यूमर बनते ही बनते हैं। तो सोचिए जरा क्या सिचुएशन होती है जिस समय आपको कस्टमर, आपको एज अ कंज्यूमर ट्रीट किया जाता है। वो सिचुएशन ये होती है कि जब आप, आप किसी गुड्स एंड सर्विसेज को बाय करने का डिसीजन लेते हैं, खरीदने का डिसीजन जब आप लेते हैं किसी गुड्स एंड सर्विसेज को, और आप क्यों खरीदने का डिसीजन ले रहे हैं? ऑब्वियसली क्योंकि आपको उस गुड्स एंड सर्विसेज की वांट है, आप अपने वांट को सेटिस्फाइड करना चाह रहे हैं। तो जब आप अपने वांट को सेटिस्फाइड करने के लिए गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने का अगर आप डिसीजन लेते हैं, उस सिचुएशन में आपको एज अ कस्टमर ट्रीट किया जाता है। जैसा आप अपने सामने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि ये अपने वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए, इनके अपने एक वांट्स हैं उसको सेटिस्फाइड करने के लिए गुड्स एंड सर्विसेज को परचेस करने का ये डिसीजन ले रहे हैं। तो ये क्या हो गया इस केस में? ये इस केस में उन शॉपकीपर के लिए एज अ कस्टमर ट्रीट किया जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बताइए, कंज्यूमर का मतलब समझ में आया नहीं? सिंपल, क्या अपने वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए अगर आप किसी गुड्स एंड सर्विसेज को परचेस करने का जब डिसीजन लेते हैं, देन उस सिचुएशन में आप एज अ कंज्यूमर होते हैं। देखिए सिर्फ हमारी थ्योरी में क्या लिखा हुआ है, थ्योरी में देखिएगा, what is meant by consumer? A consumer is one who buys goods and services. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, who buys goods and services for satisfaction, for satisfied. अगर यहां पर बात करें आप, देखिए जरा, हाँ जी, तो देखिएगा क्या कहता है आपसे, a consumer is one who buys goods and services for satisfaction of wants. He takes decision with regard to kind of goods, to goods and to goods, to kind of goods to be purchased in order to satisfy his want. The main objective is to get maximum satisfaction from spending his income on various goods and services. Clear है जी, ये बात आपको समझ में आई? इस केस में किसी को हम क्या कहते हैं? इस केस में हम किसी को कंज्यूमर कहेंगे। अब आगे देखिएगा, अब अगला क्वेश्चन ये आता है हमारा, धीरे धीरे हम टर्म्स को समझेंगे, फिर आगे हम क्वेश्चंस पे भी आएंगे, बड़े बड़े क्वेश्चंस को भी देखेंगे, पहले टर्म्स को क्लियर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि what is meant by consumer equilibrium. Consumer आ गया तो consumer equilibrium क्या होता है आप ये बताइएगा। इक्विलिब्रियम को हिंदी में कहते हैं हम संतुष्टि, संतुलन, संतुलन कहते हैं। तो उपभोक्ता संतुलन, consumer equilibrium किसे कहेंगे आप?
तो जनरली आइए पहले हम इसके आंसर्स पे जाएं, उससे पहले हम समझते हैं और एक स्टोरी के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आपके पास में फाइव हंड्रेड रुपीज़ आया और आप प्लान करा कि आपको इसमें एक जो है कोई क्लोथ, आपको कोई टॉप या कोई आपको टी शर्ट इसमें आपको बाय करनी है। तो जब आप ये डिसीजन लेते हो तो आपके मन में उस चीज़ को लेकर के कलर, उसका डिज़ाइन, ये सारी चीज़ें रहती हैं और आप वो चीज़ प्लान कर करके और आप अपने बजट को देखते हुए आप वो मार्केट भी चूज़ कर लेते हैं और आप उस मार्केट में निकलते हैं अपने जो आपने डिसाइड करा उन चीज़ों को परचेज करने के लिए। आई आप इसको बड़े ध्यान से सुनते रहिएगा, आपको consumer equilibrium बिल्कुल क्लियर होगा। तो अब जब आप मार्केट के अंदर जब आप पहुंचते हैं तो मार्केट अभी स्टार्ट भी नहीं हुई और आप स्टार्टिंग में ही क्या देखते हैं, अभी मार्केट स्टार्ट नहीं हुई और आप स्टार्टिंग में ही देखते कि जो चीज आपने प्लान किया था वो अभी आपको मार्केट स्टार्ट होने से पहले ही वो चीजें आपको नजर आ गई हैं। जनरली आपका कभी शायद ऐसा एक्सपीरियंस रहा हो जो आप प्लान कर रहे थे और इसके लिए मार्केट गए कि मार्केट में जाएंगे और मार्केट शुरू होने से पहले वो चीजें कहीं डमी पर दिख गई। तो जनरली अगर मैं आपको बताऊं तो जनरली हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि जाएंगे उसके पास में और वो पैसे देंगे और उस चीज को उठा करके हम अपने घर ले जाएंगे। नहीं, हमारे माइंड में एक क्वेश्चन आएगा। वो क्वेश्चन ये आएगा कि सर अगर यहां पर स्टार्टिंग में ही इतनी बेहतरीन चीज मुझे मिल रही है जो मैं सोच कर आया था, अंदर मार्केट में जाने के बाद इससे भी बेहतर बेहतर चीजें हो सकती हैं। आपके माइंड में ऐसा एक सवाल आएगा। तो आप क्या करोगे, फिर आप मार्केट के अंदर एंटर करोगे, एक दुकान से दूसरी दुकान, दूसरी दुकान से तीसरी दुकान, और इस तरीके से आप मार्केट के अंदर जो है चीजों को सर्च करते रहोगे, करते रहेंगे। बहुत सारे ऑप्शंस पे जाएंगे, जो जो ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल है उन सभी ऑप्शंस को आप देखोगे। बाद में फाइनली सोचोगे यार जो स्टार्टिंग में ही हमने देखा था ना मार्केट में एंटर करने से पहले वही बेस्ट था। तो फिर आप आकर करके क्या करोगे, उसको वापस आप बाय करेंगे, उसको वापस आप बाय कर लेंगे। तो अब मुझे एक बात बताइए, जब आपको यही कमोडिटी आपको चाहिए थी, जब आप इसी कमोडिटी को आप जो है बाय करने का आपने डिसीजन लिया, तो फिर आप इतना परेशान क्यों हुए, आपने इतना टाइम क्यों वेस्ट किया, आप, आप मार्केट में क्यों गए, आपने क्यों इतना सर्च किया जब आपको यही लेना था? तो इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर ये आएगा कि स्टार्टिंग पर इनिशियल सिचुएशन में आपको ये कॉन्फिडेंस नहीं था कि जो आपको इससे सेटिस्फेक्शन मिल रहा है वही आपका मैक्सिमम है। आपको स्टार्टिंग में ये लगा कि इसके बाद भी आपको जो है इससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल आपके इस गिवन इनकम में आपको मिल सकता है, आपके गिवन बजट में आपको इससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन में मिल सकता है। इसलिए आगे आपने सर्च करा और सर्च करने के बाद जब आपने कंपेयर करा, एनालाइज करा, और जब आपको ये चीजें एनालाइज होने के बाद आपने रियलाइज किया कि नहीं, मुझे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल वही पहले वाला दे रहा है, तो आपने फिर उसको परचेज करने का डिसीजन लिया। तो कंज्यूमर कब परचेज करने का डिसीजन लेता है? जब कंज्यूमर ये रियलाइज करता है कि उसके इस बजट में उसको इससे बेहतर नहीं मिल सकता है, उस सिचुएशन में कंज्यूमर उस चीज को करता है और फिर उसको परचेज करने का डिसीजन लेता है। और जब वो परचेज करने का डिसीजन लेता है तो वो बहुत खुश हो जाता है और उस सिचुएशन को ही हम क्या कहते हैं, consumer equilibrium. तो consumer equilibrium मतलब उपभोक्ता संतुलन। इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत अच्छी बहुत हैवी क्वालिटी की चीज अगर आपके पास में आएगी तभी आपका इक्विलिब्रियम होगा, नहीं, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब आपका जो भी बजट है उस बजट में जो ऑप्शंस हैं उनमें से बेस्ट का सिलेक्शन अगर आप कर लेते हैं तो आप उसको बाय करने का डिसीजन लेते हैं और then आपको उस सिचुएशन को हम क्या कहते हैं, consumer equilibrium का स्टेज हम उसको कहते हैं। और जब आप इस स्टेज पर पहुंच जाओगे ना तो इसमें किसी भी तरीके के चेंजेस आप नहीं चाहोगे। अगर वो शॉपकीपर आपसे कहेगा कि नहीं हम आपको ये नहीं देंगे, आप दूसरा ले लीजिए, तो आप कहोगे हमने लेना ही नहीं है। तो जब consumer equilibrium के स्टेज पर आता है तो उसमें किसी भी तरीके के कोई चेंजेस को वो नहीं पसंद करता है। तो आइए क्या कह रहा है, what is meant by consumer equilibrium. Consumer equilibrium refer to a situation under which he spends his given income on purchase of a commodity in such a way that gives him maximum satisfaction and he feels no urge to change. तो consumer equilibrium क्या है, वो उस सिचुएशन को बताता है जहां कंज्यूमर अपने एक लिमिटेड अपने गिवन इनकम को एक्सपेंड करता है और उसको वहां से मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। क्लियर है जी, समझ रहे हैं? अभी तो बेसिक बेसिक टर्म्स को समझ रहे हैं, सिलेबस को कवर टाइम से पहले ही करना है और क्लासेस बढ़ाने के अगर समय मिलेगा तो उसको हम बढ़ाएंगे भी, ड्यूरेशन को क्लासेस के हम बढ़ाएंगे भी आगे। अब एक, आ, क्यों कंज्यूमर थ्योरी चल रहा है और जैसा कि चैप्टर नंबर वन हमने कौन सा स्टार्ट किया है, हमने चैप्टर नंबर वन utility start किया हुआ है, ऑर्डिनल अप्रोच स्टार्ट किया है। तो अब हमारा अब सवाल यहां पर आ जाता है कि सर utility क्या होता है, utility का क्या मतलब है। तो आइए जरा समझते हैं। जनरली utility के बारे में स्टूडेंट्स क्या करते हैं, एक आंसर लिखते हैं कि पावर और capacity of a commodity is called utility, कि किसी भी कमोडिटी के अंदर पावर कैपेसिटी होता है उसके अंदर, उसको हम utility बोलते हैं। आपको पहले ये समझना होगा जो utility वर्ड है ना, ये यूटिलाइजेशन वर्ड से आया है, ठीक है। और स्टूडेंट जनरली मैक्सिमम स्टूडेंट यही आंसर लिखते हैं कि पावर और capacity of a commodity is called utility, और ये सबका गलत होता है, सबका गलत हो जाता है ये। क्यों? एक एग्जाम्पल समझते हैं। जैसा आप अपने सामने देख पा रहे हैं कि एक नॉनवेज आइटम में रखा हुआ है और एक प्योर वेजिटेरियन है, ठीक है। इसके अंदर पावर और कैपेसिटी तो है, इस चीज को तो आप मानते हैं, ये आपको एनर्जी देगा, ये आपकी भूख को मिटा सकता है, तो भैया पावर और कैपेसिटी तो है, लेकिन एक वेजिटेरियन है। अब बताइए जो ये वेजिटेरियन है इसके लिए क्या यूटिलाइजेशन है इस चीज की?
इसकी कोई भी यूटिलाइजेशन नहीं है, वो इसको कंज्यूम ही नहीं करे। वो ये जो आप देख रहे हैं नॉनवेज, वो इसकी वांट्स को फुलफिल कर ही नहीं पा रहा है, भले इसमें कितना भी पावर और कैपेसिटी क्यों ना हो। तो इस सिचुएशन में इस कंज्यूमर के लिए ये नॉनवेज की कोई यूटिलिटी नहीं है। तो यूटिलिटी के लिए अगर आप कहते हैं पावर और capacity of a commodity is called utility, गलत है। ये इसकी वांट्स को सेटिस्फाइड भी करना चाहिए। पावर और capacity of a commodity which satisfied human wants, वो हमारे वांट्स को सेटिस्फाइड भी करना चाहिए, देन इट्स कॉल्ड यूटिलिटी। आप अपने सामने देख पा रहे हैं क्या कि एक इच्छा जागी आइसक्रीम खाने की और आइसक्रीम खाने की इच्छा जागी और ये आइसक्रीम को कंज्यूम कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये आइसक्रीम इनकी वांट्स को सेटिस्फाइड कर रहा है, इसलिए जो इस आइसक्रीम से इसको संतुष्टि मिलेगा या जो सेटिस्फेक्शन मिलेगा, जो ये आइसक्रीम खा रहे हैं इससे जो इसको सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, इस सेटिस्फेक्शन को ही हम क्या कहेंगे, इस इस सेटिस्फेक्शन को ही हम कहेंगे यूटिलिटी। मेरी बात समझे? इस सेटिस्फेक्शन को ही हम क्या कहेंगे, इस, इसको ही हम कहेंगे यूटिलिटी। ये बात समझ में आपको आई? क्लियर है? तो एक कंज्यूमर जब अपने वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए किसी गुड्स का कंजम्पशन करता है और उस गुड्स से जो उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है, उस गुड्स को हम, उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या कहते हैं, उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम यूटिलिटी कहते हैं। तो अब यहां पर एक बहुत बड़ा चैलेंज आ गया, क्या कि आप जनरली पूरे दिन में आप चीजें कंज्यूम करते ही हैं और उससे आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता ही है, जिसको आप economics के टर्म्स में आप यूटिलिटी कहेंगे। तो चलिए आपको एक यूटिलिटी मिलती है, लेकिन यूटिलिटी एक ऐसी चीज है क्या जिसको एग्जैक्टली एक्सप्रेस किया जा सकता है, क्या जिसको मेजर किया जा सकता है कि कितना सेटिस्फाइड हुए आप। आप जनरली ऐसे ही तो बोलेंगे कि आइसक्रीम खाने का तो हमें बहुत अच्छा लगा या आइसक्रीम हमें ज़्यादा इतना अच्छा नहीं लगा, लेकिन आप एग्जैक्टली आपको कितना अच्छा लगा, कितना सेटिस्फाइड हुए, एग्जैक्ट फिगर में क्या आप इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं? जैसे आप क्लासेस को कर सकते हैं कि सर वन आवर की क्लासेस है, आप डिस्टेंस को कर सकते हैं कि दो किलोमीटर का डिस्टेंस है, आप वेट को कर सकते हैं कि फाइव के जी का वेट है, हर चीज को आप एग्जैक्टली एक्सप्रेस कर सकते हैं। क्या आप सेटिस्फेक्शन लेवल को आप एग्जैक्टली एक्सप्रेस कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। अब मेरा सवाल है क्यों नहीं कर सकते हैं आप इसको एग्जैक्ट, क्यों सेटिस्फेक्शन लेवल को क्यों नहीं कर सकते आप? अब आप कहेंगे कि सर क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल इनविजिबल है, वो दिखता नहीं है, उसको फील नहीं कर सकते, फील कर सकते, छू नहीं सकते, इसलिए इसको एग्जैक्टली एक्सप्रेस नहीं किया जा सकता है। तो आप बताइए वो क्या है? वो विजिबल है? आज कितनी ठंड है, आज कितनी गर्मी है, क्या ये विजिबल है? एक्सप्रेस कर सकते हैं कि आज फाइव डिग्री सेल्सियस है, आज फोर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस है। तो हम जब हर चीज को एक्सप्रेस कर सकते हैं, जब हम हर चीज को एक्सप्रेस कर सकते हैं डियर, तो आप मुझे एक बात बताइए कि हम सेटिस्फेक्शन लेवल को क्यों नहीं एक्सप्रेस कर सकते हैं?
अगर क्यों नहीं कर सकते उसके पीछे भी रीजन बताइए कमेंट कर करके, और हम यहाँ पर कर सकते हैं तो किस चीज में एक्सप्रेस कर सकते हैं और क्यों एक्सप्रेस कर सकते हैं उसके पीछे भी आप कमेंट करें, और मुझे कमेंट में आपका आंसर चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट की क्वारी आ रही है कि सर क्या हिंदी मीडियम में भी सेशन स्टार्ट होने जा रहा है। डियर, मैं आपको जो है इसी तरीके से बाइलैंग्वेज में आपको टीच करूंगा स्टडी मटेरियल की। तो आप कमेंट करें कि आपको स्टडी मटेरियल जिन जिन स्टूडेंट को हिंदी मीडियम में चाहिए तो उसके अकॉर्डिंग फिर वो, जैसे कि इंग्लिश का स्टडी मटेरियल आपके पास में आ, है तो उन बच्चों को सेपरेट अलग से हिंदी मीडियम का भी दिया जाएगा, लेकिन आपको कमेंट करके चीजें मेंशन करनी पड़ेगी। अब देखिएगा, define the meaning of utility क्या कहता है? Utility is the power और capacity of a commodity to satisfied a human wants, which satisfied a human wants. जो ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाइड करे उसे हम क्या कहते हैं? उसको हम utility कहते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज आपके लिए economics micro economics का सेशन मैं आपके लिए स्पेशल लेकर के आया कि स्टूडेंट का जनरली इसमें जो है एक प्रॉब्लम रहती है और रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा ड्यू का इसमें ख़राब रहता है। इसको बहुत बेहतरीन तरीके से आगे हम करेंगे और अच्छे तरीके से इसको हम और भी आगे समझेंगे। लेकिन आज जो है डिस्काउंट का आपके सामने बिल्कुल और बिल्कुल लास्ट टाइम चल रहा है, कुछ घंटे में ये ऑफर आपका ख़त्म हो जाएगा, फिर जो इसकी अपनी नॉर्मल फीस है फीस पर हम वापस आ जाएंगे। तो जैसे ये वीडियो लगती है आप वह कोर्स को ले लें, क्योंकि ये इस समय आपके पास में डिस्काउंट का ये टाइम चल रहा है। जनरली मैं देखता हूँ कि डिस्काउंट टाइम जाने के बाद भी स्टूडेंट्स का कई बार एक क्वारी कॉल आती है कि सर वो पहले इतने में था और अब जो है इसकी प्राइस इंक्रीज हो गई है। तो सर हर चीज़ कंट्रोल में हमारे कई बार नहीं हो, वहाँ पर हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो अभी आपके पास समय है, आप अपना जो है कोर्सेज को आप ले लें, क्योंकि ज़्यादातर क्लासेस आपके जो शेड्यूल में अब आपके ऐप पर स्टार्ट होने जा रही हैं, वन वन आवर की क्लासेस स्टार्ट होने जा रही हैं आपके ऐप पर, पूरा फुल आपका इंट्रोडक्शन वहां पर आपका जाने वाला है। ठीक है जी, dear, thank you so much.